आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एकदम परफेक्ट नाप के साथ बालूशाही कैसे बनाएँ कि आपकी बालूशाही एकदम परफेक्ट और एकदम रसीली बने अंदर से। तो चलिए फिर वीडियो को देर नहीं करते हैं, जल्दी शुरू करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं सुषमा, आपका Sushma ki Rasoi में स्वागत करती
तो सबसे पहले चाशनी तैयार करते हैं। तो यहाँ मैंने दो कप चीनी ले लिया है। एक आप घर की कटोरी सेट कर लें, मैंने आपको अच्छे से समझाने के लिए घर की कटोरी ली है। और एक कप हमें यहाँ पे पानी लेना है, यानी दो कटोरी चीनी है तो एक कटोरी आपको यहाँ पे पानी लेना है। कुछ मैंने लच्छे यहाँ केसर के डाल दिए, तीन हरी इलायची डाली है मैंने, और इसको हमें यहाँ पे अब मेल्ट करना है चीनी को। तो यहाँ पे हमें हाई फ्लेम पे बस इसको उबालना है और इसमें एक चौथाई चम्मच में नींबू का रस डाल दूँगी ताकि जो चाशनी है उस पर जो परत जम जाती है ना चीनी की सफ़ेद सफ़ेद, वो ना जमे जब हम उसमें बालूशाही डालें तो। तो चीनी हमें यहाँ पे देखिए शुगर सिरप इस तरह से चाहिए कि हाथ में चिपके, देखिए इस तरह से चिपक रही है ना, बस ऐसे ही चाहिए। अब यहाँ मैंने लिया है दो कटोरी मैदा ले लेंगे और मैदा यहाँ पे हमें छान के लेना है। तो यहाँ पे दो कटोरी मैदा मैंने बाउल में डाल लिया है। अब इसी के साथ मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच यहाँ पे डाल रही हूँ बेकिंग पाउडर। तो यहाँ पे बेकिंग पाउडर डाल देंगे और इसको कर लेंगे यहाँ पे अच्छे से मिक्स। यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स करना ज़रूरी है, तभी जो हमारी बालूशाही है वो अच्छे से फूलेगी। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक चौथाई कटोरी यहाँ पे मैं घी डाल रही हूँ। तो आपको मोइन करने के लिए घी डालना है, आ, तभी जो हमारे जो ये बालूशाही है बहुत ही बढ़िया बनेंगी और इसमें परत बहुत सारी बनेंगी। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे घी को। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है घी और अभी मैं आपको दिखाती हूँ इस तरीके से। देखिए अब बहुत आसानी से फोल्ड हो रहा है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हमें आटे को यहाँ पे फोल्ड करना है, गूंदना नहीं है, इसको फोल्ड करना है। देखिए किस तरीके से मैं यहाँ पे इसको फोल्ड कर रही हूँ, गूंद नहीं रही हूँ, बस इसको फोल्ड करना है। तभी तो जो वो ए, कई सारे इसमें जो लच्छे आते हैं वो इसी वजह से आते हैं। तो बस देखिए इस तरीके से इसको फोल्ड करना है, गूंदना नहीं है। एक साइड को बस मिलाते जाइए आटे को। यहाँ पे देखिए इस तरीके से मिलाते जाना है और डो यहाँ पे सॉफ्ट रहेगा तो यहाँ पे बस इसको मिला लेना है। ये देखिए इस तरीके से आपको करते जाना है और बहुत ज़्यादा पानी का यूज़ भी नहीं करना है। तो यहाँ देखिए मैंने यहाँ पे इसको मिला लिया है। अब यहाँ पे देखिए इसको मैं रख दूँगी दस मिनट के लिए। तो यहाँ पे इसको मैं दस मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देती हूँ। दस मिनट बाद देखते हैं तो यहाँ देखिए अब इसका मैं दिखाती हूँ अंदर से। ये देखिए इस तरीके से ये यहाँ पे हमने सिर्फ फोल्ड किया है आटे को, गुंदा नहीं है यहाँ पे। अब इसको इस तरीके से तोड़ना है और एक के ऊपर एक इसको मिलाना है। तो यहाँ पे एक के ऊपर तोड़ते हुए इसको हमें पाँच से छः बार कर लेना है।
ये देखिए अभी से आपको दिख रहा होगा इसमें कितने सारे लाइंस आ रहे हैं, लच्छे आ रहे हैं। तो इसी तरीके से यहाँ पे हमें इसको कर लेना है पाँच से छः बार। तो मैं इसको पाँच से छः बार करने के बाद अब यहाँ पे मैंने यहाँ पे एक फ्लैट सरफेस पे इसको इस तरीके से देखिए फ्लैट कर लूँगी, हल्के हाथ से दबा लूँगी। अब यहाँ पे मैं नाइफ़ की सहायता से इसको कट करूँगी। देखिए इस तरीके से कट करना है और एक के ऊपर एक इसके ऊपर रखना है, फिर से दबाना है इसको और फिर इसको कट करते जाना है। तो यहाँ पे बस इसको हम इस तरीके से दबाएंगे और काटते जाएंगे। तो यहाँ ये भी प्रोसेस हमें पाँच से छः बार करना है। तो इससे क्या होगा, लच्छे देखिए अभी दिखाई दे रहे होंगे आपको कितने सारे लच्छे इसमें दिखाई दे रहे हैं। तो पाँच से छः बार इसको कर लेते हैं और बहुत ही बढ़िया बालूशाही बनके तैयार होगी। अगर आप मेरे इस बताए हुए तरीके से बनाएंगे तो बिल्कुल भी इसमें आपको परेशानी नहीं आएगी बनाने में। बहुत ही आसान है इसको बनाना। बस इस तरीके से आपको यहाँ पे इसके नाइफ से इसको काटते जाना है। अब यहाँ पे देखिए इसके मैं अब इस तरीके से हिस्से कर ले रही हूँ, जितने भी आप हिस्से में इसको बनाना चाहते हैं। तो यहाँ मैंने इसको कट कर लिया है और अब इसको छोटे-छोटे हिस्से में कट कर लूँगी, जितने भी साइज़ के आपको बालूशाही बनाने हैं। तो बस इसको कट कर लेते हैं फटाफट से। देखिए इस तरीके से यहाँ पे कट कर लें और यहाँ पे देखिए सारे मैंने कट कर लिए हैं। अब यहाँ पे इसको हम यहाँ पे रोल करेंगे। देखिए इस तरीके से आपको रोल कर लेना है, थोड़ा सा मसलना नहीं है, बस इसको रोल करना है इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से रोल करेंगे, अच्छे से रोल कर लीजिए। तो यहाँ पे बस अच्छे से मैंने इसको रोल कर लिया है। और बालूशाही आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, छोटी या बड़ी, जैसे भी आपको बालूशाही यहाँ पे बनाना है। और बीच में यहाँ पे देखिए इस तरीके से होल कर देंगे और इसी तरीके से सारे बालूशाही बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैंने तेल जो है मीडियम पे गरम किया हुआ है और ये देखिए इस तरीके से हल्के हल्के बबल्स आने शुरू होंगे और उनको फ्राई भी हमें लो फ्लेम पे करना है, तेज़ या मीडियम फ्लेम पे नहीं करना है। एक बार के बालूशाही फ्राई होने में बारह से पंद्रह मिनट लग जाता है, क्योंकि लो फ्लेम पे ही हमें इसको फ्राई करना है। अब देखिए सारे जो बालूशाही हैं ऊपर उठ के आ गए हैं और ये देखिए थोड़े से साइज़ में डबल भी हो गए हैं। तो यहाँ पे बस एक अच्छा सा कलर आ जाए तब तक फ्राई किया है मैंने इसको। यहाँ पे देखिए फ्राई कर लिया है। अब डायरेक्ट इसको हम चाशनी में डालेंगे। तो चाशनी यहाँ पे गर्म होनी चाहिए, ये देखिए तभी जो बालूशाही है वो यहाँ पे सारा जो रस है इसका पी पाएगी। देखिए चाशनी गर्म होनी चाहिए एकदम, तभी देखिए मैंने कढ़ाई के नीचे कपड़ा रखा हुआ है। और यहाँ देखिए आपको दिख भी रहा होगा कि इसके अंदर थोड़े से बबल्स आ रहे हैं जब चाशनी में मैंने बालूशाही डाला है तो। और इसको यहाँ पे दस मिनट के लिए आप छोड़ देंगे, अच्छे से इसमें चाशनी जो है बालूशाही पी ले, बस दस मिनट के लिए छोड़ना है। तब तक आप आगे का जो बालूशाही है वो बना के तैयार कर लें। तो ये देखिए इस तरह से बबल्स आ रहे हैं इसमें। और ये देखिए दस मिनट बाद इसको अब निकाल लेते हैं छन्नी पे, ताकि जो एक्स्ट्रा चाशनी है वो निकल जाए। तो यहाँ मैं छन्नी पे इसको निकाल लेती हूँ और चाशनी में डालने के बाद देख सकते हैं इसका कलर जो है वो चेंज हो गया है। अब यहाँ पे देखिए मैंने प्लेट कर लिया है और बारीक कटे हुए पिस्ते से इसको सजा रही हूँ। और ये देखिए जितना रसीला ये दिख रहा है ना, उतना सच में है अंदर से रसीला, बहुत ही टेस्टी है। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। Thank you.